हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों TGT PGT 2022 नए विज्ञापन के संबंध में लेटेस्ट अपडेट की। देख सकते हैं दोस्तों, जानकारी निकल कर आ रही है कि चयन बोर्ड ही करेगा नई भर्तियां, यानी कि जो नया शिक्षा सेवा चयन बोर्ड बनना था उसमें अभी समय लगेगा। साथ ही साथ आपने देखा ही होगा, सुना ही होगा ये न्यूज़ कि चयन बोर्ड के सभी सदस्य रिटायर हो गए हैं। मैंने आपको बताया था कि चयन बोर्ड के सभी सदस्य रिटायर हो गए हैं, जिसकी वजह से शिक्षक भर्तियों पर खतरा है और भर्तियों में डिले हो सकता है। लेकिन दोस्तों चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति बहुत ही जल्द होने जा रही है। 8 अप्रैल को सभी सदस्य चयन बोर्ड के रिटायर हो गए थे। चयन बोर्ड में एक अध्यक्ष और 10 सदस्य हैं, जिसमें से कम से कम 5 सदस्य होने ही चाहिए ताकि कोई भर्ती शुरू हो सके, किसी भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ सके। लगातार 27,000 पदों पर नई शिक्षक भर्ती की मांग हो रही है TGT PGT की, और इसको लेकर अभ्यर्थी मुख्यमंत्री से गुहार लगा रहे हैं। इसी क्रम में बहुत ही जल्द दोस्तों चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति भी होने जा रही है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो TGT PGT और प्रधानाचार्य की भर्ती कराता है, इसमें सदस्यों के चयन के लिए भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आवेदन इसके लिए मांगे जा रहे हैं। विज्ञापन निकल गया है और आवेदन करने की लास्ट डेट है 14 मई। सभी 10 सदस्यों के जो रिक्त पद हैं इस पर आवेदन मांगे गए हैं। जानकारी ये भी निकल कर आ रही है कि जून के अंत तक सभी सदस्य आ जाएंगे और इसके बाद नई भर्तियों के विज्ञापन भी निकलेंगे। ये है दोस्तों विज्ञापन जो 15 अप्रैल को जारी कर दिया गया था और इसमें देख सकते हैं लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों के चयन हेतु विज्ञापन। यहाँ पर बताया गया है रिक्त पदों की संख्या के बारे में 10 यहाँ पर पद रिक्त हैं, सभी पदों पर भर्ती होगी। सदस्य की जो कार्य अवधि होती है वो 2 साल की होती है। अपर एज लिमिट इसमें 62 साल है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई हैं, क्या क्या इन पदों के लिए योग्यता है, क्या क्या अर्हताएं हैं। हम लोग इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे। बस हमारे लिए अच्छी खबर ये है कि सदस्यों की नियुक्ति बहुत ही जल्द होने जा रही है और इसके बाद नई भर्तियां देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ जो पुरानी भर्तियां लंबित हैं उसे भी क्लियर किया जाएगा। तो एक साथ 10 सदस्यों की नियुक्ति होगी। उत्तर प्रदेश के 4500 से अधिक सहायता प्राप्त स्कूलों में प्रधानाचार्यों और शिक्षकों की नियुक्ति करने वाले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में तकरीबन डेढ़ दशक बाद एक साथ 10 सदस्यों की नियुक्ति होने जा रही है। इससे पहले पिछले 15 सालों में कभी भी ऐसा मौका नहीं आया जब सदस्यों के 10 के 10 पद खाली हो गए हों। साथ ही साथ जो खबरें आ रही थी कि नया चयन बोर्ड बनेगा, नया शिक्षा सेवा आयोग बनेगा और वही भर्तियां कराएगा, ऐसा भी कुछ भी नहीं होगा। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ही अभी आने वाले समय में भर्तियां कराएगा।
और देख सकते हैं कि यहाँ पर बताया गया है कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों में जून के अंत तक शुरू हो सकती हैं भर्तियाँ। तो अच्छी खबर है, यदि जून के अंत में नहीं आ पाती हैं नई विज्ञापन, यदि जुलाई में भी आते हैं तो भी कोई बहुत बड़ा डिले नहीं होगा और आप लोग अपनी तैयारियों में जुड़ जाइए दोस्तों। फिलहाल जिन पदों का अधियाचन मिला है इसमें TGT और पीजीटी के लगभग पाँच हज़ार पद हैं, वहीं प्रधानाचार्य के लगभग दो हज़ार पद हैं। सात हज़ार पदों पर अधियाचन प्राप्त हुआ है। इन्हीं पदों में से बहुत सारे पदों पर समायोजन भी हो गया, तो अभ्यर्थी ये मांग कर रहे हैं कि फिर से अधियाचन मांगा जाए और फिर से रिक्त पदों का ब्यौरा इकट्ठा किया जाए। अभ्यर्थियों ने यह भी दावा किया है कि उत्तर प्रदेश में सत्ताईस हज़ार पद TGT PGT के रिक्त हैं और इन्हीं पदों पर विज्ञापन निकाला जाए। तो ये थी दोस्तों आज की सभी महत्वपूर्ण अपडेट और अभी तक की प्राप्त सभी जानकारियाँ TGT PGT से संबंधित। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.